Good evening to all of you and welcome to all of you in Sukhshreshth IAS Academy. कैसे हैं आप लोग? होप से सभी अच्छे होंगे, पढ़ाई भी काफी बेहतर चल रही होगी। तो आज के हमारे इस CURRENT AFFAIRS के सेशन में हम लोग देख लेते हैं कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं, न्यूज़ हैं, मुद्दे हैं, समाचार हैं। इसके अलावा हम लोग वन लाइनर फैक्ट्स देखेंगे एंड एट द एंड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स पे भी डिस्कस करेंगे। तो बढ़ते हैं क्लास की ओर, देखते हैं आज की क्लास का फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट इश्यूज जो आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से काफी महत्वपूर्ण है। फर्स्ट इश्यूज है चैट जीपीटी निर्माता ओपन एआई ने सीईओ सैम अल्टमैन को निकाल दिया है। आखिर चैट जीपीटी होता क्या है, क्योंकि आपके एग्जामिनेशन में कभी-कभी ये पूछ लेता है कि जीपीटी का फुल फॉर्म बता दें या कोई एक ऐसा वर्ड जो आपकी सपोज कंप्यूटर से रिलेटेड हो, फुल फॉर्म पूछ लेता है। आप लोगों ने QUESTIONS भी देखे होंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं इसका फुल फॉर्म क्या है, इसे कब लॉन्च किया गया था और इसके निर्माता कौन है, इन सभी पहलुओं पर थोड़ा डिस्कस करते हैं। चैट जीपीटी यानी जीपीटी, जिसका अगर बात की जाए कि इसकी फुल फॉर्म क्या है तो क्या होता है, generative, generative pre trained transformer, transformer. Okay, now अब बात आती है कि इसे लॉन्च कब किया गया था, इसे कब लॉन्च किया गया है। तो इसे लॉन्च किया गया है लगभग वन ईयर बिफोर, यानी thirty eighth of November, thirty eighth of November in 2022 में इसे लॉन्च किया गया था। क्लियर? चलिए अब इसके निर्माता कौन है, यानी किस कंपनी के द्वारा इसे बनाया गया है, तो इसके निर्माता कंपनी है ओपन एआई। ओपन एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ये तीन वर्ड को बिल्कुल ध्यान रखना आपको, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से यह इंपॉर्टेंट है, जो कि फैक्चुअल पूछ लेता है। अब बात आती है कि आखिर ऐसा क्या रीजन था जिनके कारण इसके सीईओ को निकाल दिया गया है। तो ये बहुत छोटा सा रीजन था, इनके ऊपर बस ये कहा गया कि ये इस चैट जीपीटी की जो पूरी कह सकते हैं कि जिम्मेदारी को संभालने के लिए या नेतृत्व करने के लिए इनको बोला गया कि ये सक्षम नहीं है, केवल यही एक रीजन दिया गया ओपन एआई के द्वारा। अब बात आती है कि इसके इनके स्थान पर आखिर अगर इन्हें हटा दिया गया है तो इनके इनके स्थान पर कौन इनकी जगह ले रहा है। तो उसी कंपनी के यानी जो बोला जाए तो मुख्य एक प्रौद्योगिकी अधिकारी है, यानी हम इसे बोल सकते हैं कि टेक्नोलॉजिकल जो ऑफिसर होती है, प्रौद्योगिकी अधिकारी कौन है, मीरा मुराती। मीरा मुराती, इन्होंने क्या किया है, ऑल्टमैन का स्थान यानी सैम ऑल्टमैन का स्थान ये लेंगे। क्लियर? नाउ अब बात आती है कि आखिर ये ओपन चैट जीपीटी जो है आपका ये है क्या। आप लोगों ने गूगल का नाम सुना है, गूगल क्या है? अगर बात की जाए गूगल और चैट जीपीटी में, दोनों में डिफरेंस क्या आता है। गूगल केवल आपका एक सर्च इंजन है और चैट जीपीटी से होता क्या है, सपोज आपने किसी भी QUESTIONS को पूछा तो ये सर्च तो करती ही करती, इसके साथ आपके सभी QUESTIONS के रिप्लाई देती। इनफैक्ट अगर आप उस क्वेश्चन से सेटिस्फाइड नहीं है, पूछता है क्या आप मेरे प्रश्न से सेटिस्फाइड हैं, यस और नो, अगर आपका रिप्लाई नो आता है तो अगेन आपको ये क्या करती है, सेटिस्फैक्टरी जो आंसर होता है, सही आंसर वो देने की कोशिश करती है, इसलिए इसको बोला गया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा इसका निर्माण किया गया है। एक्चुअली क्या है, चैट जीपीटी पे मैं कोशिश करूंगी कि आप लोगों के लिए एक पूरी जो वीडियो है अपलोड कर दूं, क्योंकि ये क्वेश्चंस केवल ऐसा नहीं है कि ये वन लाइनर ही आएंगे या आपके करंट में ही आएंगे दो तीन शब्दों में। हो सकता है कि इसके ऊपर आपकी जीएस में एक सवाल जो है बन सकते हैं, क्वेश्चंस बन सकते हैं। नाउ चूंकि ये CRENT AFFAIRS की क्लास है तो हम लोग बहुत ज़्यादा इसे यहाँ पे लेंदी नहीं पढ़ना है, केवल एक करंट पॉइंट ऑफ व्यू से कि आपके एग्जाम में कैसे क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं उसे देखना है। अब क्या बोला गया है, चूंकि इसका एक साल पहले चैट जीपीटी का क्या किया गया था, बनाया गया था, जो कविता या कलाकृति जैसी मानव स्तरीय सामग्री को सेकंडों में प्रस्तुत करता है, इसलिए इसे क्या बोला गया है कि ओपन एआई यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। Now Microsoft ने इसके लिए क्या किया है, अरबों डॉलर का निवेश किया है। इसके अलावा सर्च इंजन आपकी बिग कंपनी ने भी इसकी तकनीकी दी है। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन है रिगार्डिंग आपके चैट जीपीटी को, इसको ध्यान रखना है। Now come to the next next information क्या है देख लेते हैं। दूसरी भारत ऑस्ट्रेलिया टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता ट्वेंटियथ नवंबर को नई दिल्ली में आयोजित। ट्वेंटियथ नवंबर यानी आज के दिन इसे आयोजित किया जाएगा। आखिर ये टू प्लस टू मंत्री स्तरीय वार्ता होता क्या है? इसमें दो प्रकार के मंत्री शामिल होते हैं, एक आपके रक्षा मंत्री होंगे और दूसरे आपके विदेश मंत्री। अब तो अगर बात की जाए कि हमारे भारत के वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है, तो राजनाथ सिंह हो गए और विदेश मंत्री एस जयशंकर हो गए। तो इन्हों ये क्या करेंगे, ऑस्ट्रेलिया के अपने समकक्ष यानी ऑस्ट्रेलिया के विदेश मंत्री होंगे और वहां के रक्षा मंत्री के साथ इनकी क्या होगी, वार्तालाप होगी। नाउ अब बात आती है कि आखिर ऑस्ट्रेलिया के उप प्रधानमंत्री कौन है, तो कौन है, रिचर्ड मार्ल्स। ये आपको थोड़ा करेक्शन करना पड़ेगा, ये मार्ल्स है, रिचर्ड मार्ल्स, थोड़ा यहाँ पे करेक्ट कर लेंगे। और रक्षा मंत्री कौन है, राजनाथ सिंह, हम सभी जान रहे हैं। इनके बीच क्या किया गया, वार्तालाप किया गया। हुआ क्या था, मुद्दा ये था कि ऑस्ट्रेलिया के जो उप प्रधानमंत्री रिचर्ड मार्ल्स, ये दो दिवसीय यानी दो दिन के दौरे पर उन्नीस और बीस नवंबर को इन्होंने भारत का दौरा किया। और उन्नीस नवंबर को चूंकि आईसीसी की अगर बोली जाए तो फाइनल कब थी, कहाँ पर, जो आपका विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम कौन सा है वर्तमान में, नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में, वहां पे भी इनकी उपस्थिति रही। वो अलग बात है। और हम लोगों के लिए एक बोल सकते हैं कि बहुत ही दुर्भाग्य रहा जो हमारा इंडिया यहाँ पर हार गया। नाउ तो इन्होंने वहां पे भी इनकी उपस्थिति रही। इसके साथ ही साथ इन्होंने क्या किया, रक्षा मंत्री के साथ भी इनके विचार विमर्श हुए हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए विदेश मंत्री की, तो ऑस्ट्रेलिया की विदेश मंत्री कौन, सुश्री पेनी वोंग। ओके, सुश्री पेनी वोंग। इन्होंने किसके साथ वार्तालाप किया, तो हमारे विदेश मंत्री कौन है, एस जयशंकर के साथ इनके साथ वार्तालाप की गई। क्योंकि पहले ही आपने हेडलाइन देखा था, यहाँ पर मेंशन था कि ये आपका सेकंड है, सेकंड मंत्री स्तरीय, सेकंड टू प्लस टू मंत्री स्तरीय डायलॉग बोल सकते हैं इसे, या टू प्लस टू डायलॉग भी बोल सकते हैं। हमेशा ध्यान रखिएगा टू प्लस टू डायलॉग का मतलब ये होता है कि जिस कंट्री के साथ हो रही, एक तो हमारा इंडिया होगा, अदर कंट्रीज जैसे अभी कुछ दिन पहले ही यूरोप के साथ किया गया है, अमेरिका के साथ किया गया है, तो टू प्लस टू डायलॉग जो है इसके साथ जो भी दूसरी कंट्री होगी वहाँ के जितने मेंबर्स होंगे तो वो टू प्लस टू डायलॉग का मतलब यही होता है। सबसे पहले तो ये समझना जरूरी है।
अब बात आती है, चूंकि ये सेकंड था तो फर्स्ट कब किया गया, तो 2021 सितंबर, कब, यानी 21 सितंबर नई दिल्ली में इसकी क्या हो गई थी, इसका उद्घाटन किया गया था इस 2+2 मंत्री स्तरीय डायलॉग का। किसके किसके बीच में, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच में। Now come to the next information देख लेते हैं क्या है। आरबीआई के पूर्व गवर्नर एस वेंकटरमण का चेन्नई में निधन हो गया है। 92 इयर्स में इनकी निधन हो गई है। ये आरबीआई के जो बात की गई है पूर्व गवर्नर कब से कब तक थे, ये 90 से लेकर के यानी 90 दिसंबर से लेकर के 92, करीब 2 साल ये आरबीआई के गवर्नर भी रहे। इसके अलावा भी इन्होंने बहुत सारी अपनी सेवाएं दी हैं सरकार को। देख लेते हैं वो क्या-क्या सेवा रहा इनका। ये आरबीआई में एटीन्थ आरबीआई गवर्नर थे। इन्हीं के समय में जो भुगतान संतुलन संकट का सामना करना पड़ा था, ओके, किसको, भारत को भुगतान संतुलन संकट का सामना करना पड़ा। इसके अलावे इन्होंने आईएमएफ के स्थिरीकरण कार्यक्रम को भी अपनाया था, जिसके तहत रुपये का अवमूल्यन किया गया था, रुपये का अवमूल्यन किया गया था। 1985 से 89 तक ये भारत सरकार में वित्त सचिव यानी बोला जाए तो इनको क्या बोल सकते हैं, फाइनेंशियल सेक्रेटरी भी रह चुके हैं ये, ओके, फाइनेंस सेक्रेटरी भी ये रह चुके हैं, इनके द्वारा भी इन्होंने कार्य किया है। और आरबीआई के गवर्नर्स बनने से पहले ये कर्नाटक सरकार के भी ये सलाहकार थे। इनका जन्म कहाँ हुआ, त्रावणकोर। कहाँ हुआ था इनका जन्म, त्रावणकोर रियासत। बाकी पद्मनाभपुरम डिवीजन और Nagercoil, it's not important for examination. जो इंपॉर्टेंट है वो मेन ये है कि त्रावणकोर रियासत में इनका जन्म हुआ था। यहाँ पर आप लोगों ने एक पॉइंट ध्यान नहीं दिया, ये था आईएमएफ, आईएमएफ, ओके, यानी international monetary fund, international monetary fund, IMF को क्या बोला गया है, international monetary fund, monetary fund. अगर बात की जाए कि इसकी स्थापना कब की गई थी, तो इसकी स्थापना हुई है 1944 में। और इसके साथ चूंकि हम लोग इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और इसके साथ हम लोग वर्ल्ड बैंक को भी इसलिए देखेंगे क्योंकि वर्ल्ड बैंक की भी स्थापना 1944 7 जुलाई को हुई थी। इस चूंकि एक साथ दोनों इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी, तो जब आप अपने नोट्स बना रहे होंगे तो दोनों को एक जगह मेंशन कीजिएगा। ये हो गई, प्लस इसके साथ वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक ये इसकी स्थापना भी कब हुई है, 1944 में। अब बात आती है कि आपके इंटरनेशनल मॉनेटरी जो फंड है इसमें इसकी हेडक्वार्टर कहाँ है, तो दोनों की हेडक्वार्टर यानी वर्ल्ड बैंक के भी और आपकी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के भी, मैं इसे अलग ही पेन से कर देती हूँ ताकि ज़्यादा आसान हो जाए समझना। इन दोनों की हेडक्वार्टर कहाँ है, एक ही जगह है, यानी वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी, वाशिंगटन डीसी दोनों के हेडक्वार्टर है और दोनों के मेंबर्स लेकिन अलग अलग हैं। अगर बात की जाए आईएमएफ के कितने मेंबर्स हैं, आईएमएफ में 193 टोटल इसके मेंबर्स हैं और इसका अगर 193 जो है वो है आपका South Sudan, South Sudan, okay, South Sudan. लेकिन वर्ल्ड बैंक के कितने मेंबर्स हैं वर्तमान में? 189 है। वर्ल्ड बैंक में कितने हैं? 189 है, 189। And one of the most important point regarding your World Bank जो आपके एग्जामिनेशन में पूछेगा, पूछ सकता है, पूछेगा तो कहना बहुत एक श्योरिटी के साथ हो गई, पूछा जा सकता है, वो ये है कि वर्ल्ड बैंक के वर्तमान में चेयरमैन कौन है, इसके इसके चेयरमैन कौन है या अध्यक्ष कौन है, तो कौन है? अजय बंगा। वो मैं इसलिए बता रही हूँ चूंकि ये भारतीय मूल के हैं, भारतीय मूल के हैं अजय बंगा, इसलिए अपने आप में काफी महत्वपूर्ण है। इन्होंने भी दो तीन दिन पहले ही इसका कार्यभार संभाला है वर्ल्ड बैंक का। क्लियर। और बात की जाए यहाँ के एमडी एंड सीएफओ, तो कौन है? एमडी एंड सीएफओ। अगर बात की जाए एमडी, चलिए मैं यहाँ लिख देती हूँ एमडी, यहाँ लिख दे रही हूँ, ओके, एमडी एंड सीएफओ कौन है? अंशुला कांत, अंशुला कांत, अंशुला कांत। थोड़ा अगर किसी भी व्यक्ति का संबंध थोड़ा भारत से अगर रिगार्डिंग हो जाता है तो अपने आप में थोड़ा महत्वपूर्ण हो जाता है ना कि भारत के मूल का है और विदेश में अपनी एक पद का इसने नेतृत्व कर रहा है, तो एक बड़ी बात हो जाती है। तो कभी-कभी क्वेश्चंस ऐसे पूछ लिया जाता है। तो ये हो गई आपके रिगार्डिंग इससे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो भी मुझे लगता था कि हाँ बन सकता है वो मैंने बता दिया। अगर कुछ और भी ऐसे मिलेगा रिगार्डिंग आपके आरबीआई की, जैसे आरबीआई की ही बात कर ली जाए अभी, तो आरबीआई में क्या बोला गया है कि पूर्व गवर्नर की डेथ हुई है, है ना। वेंकट रमन क्या रहे? पूर्व गवर्नर। वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास, शक्तिकांत दास। अभी कुछ दिन पहले ही यहाँ पर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की भी नियुक्ति यानी कार्यकारी निदेशक की भी नियुक्ति की गई है, जो कौन है? कार्यकारी निदेशक अगर बात की जाए यहाँ पर, अगर बात की जाए तो कौन है? मुनीश कपूर। मुनीश कपूर कौन है ये? Executive director in your RBI, कार्यकारी निदेशक हैं आरबीआई के। इसके अलावा आप मनोरंजन मिश्रा को भी तीन विभागों का जो है आपका यहाँ बनाया गया है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर। आरबीआई में ही तीन विभागों का, जैसे आपका हो गया इन्फोर्समेंट हो गया यानी परिवर्तन, परिवर्तनालय निदेशक जो होता है, इन्फोर्मेंस इन्फोर्समेंट इन्फोर्समेंट हो जाएगा यानी उसके परिवर्तन के होंगे, जोखिम निगरानी यानी आपकी बोल सकते हैं कि रिस्क मॉनिटरिंग की। इस प्रकार से तीन विभाग जो है इसके कौन बनाए गए हैं? मनोरंजन मिश्रा। Now next हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट न्यूज क्या है, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है। उच्च न्यायालय ने निजी क्षेत्र में स्थानीय लोगों के लिए हरियाणा के 75% कोटा को रद्द कर दिया है। किसने? हाईकोर्ट ने, उच्च न्यायालय ने। चलिए देख लेते हैं मुद्दा क्या रहा यहाँ का, यहाँ का मुद्दा क्या था, हम लोग थोड़ा मुद्दे को समझ लेते हैं।
एक्चुअली क्या किया गया है, पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय ने दोनों ने निजी क्षेत्र में यानी प्राइवेट सेक्टर में वहाँ के जो स्थानीय लोग हैं उनके लिए 75% की जो रिजर्वेशन की मांग रही है उसको क्या कर दिया इन्होंने, नकार दिया, यानी उसे रद्द कर दिया है, उस फैसले को हटा दिया है। ये किसका फैसला था? हरियाणा गवर्नमेंट का। रद्द किसके द्वारा किया गया है? तो हाईकोर्ट के द्वारा किया गया है। हाईकोर्ट का कहना यह है कि अगर आप प्राइवेट जॉब में हो और आपकी सैलरी अगर पर मंथ थर्टी थाउजेंड है, that means you have no need to take any kind of reservation. आपको रिजर्वेशन की आरक्षण के किसी प्रकार के लेने की कोई आवश्यकता नहीं है। अब हम लोग देख लेते हैं यहाँ पर थोड़ा सा बस 75% को आप लोग राउंड अप कर ले कि कितना है। हो सकता है आपके हरियाणा पीसीएस के लिए इंपॉर्टेंट हो जाइए क्योंकि थोड़ा ज़्यादा डीपली हरियाणा पीसीएस में पूछ सकता है। 75% नौकरियां आरक्षित करने के लिए हरियाणा सरकार के फैसले को रद्द कर दिया। नेक्स्ट है न्यायमूर्ति जी एस संधावालिया और न्यायमूर्ति कौन थी, हरमनप्रीत कौर। न्यायमूर्ति हरप्रीत कौर जीवन की पीठ ने स्टेटमेंट ये दिया कि अगर आपके पास थर्टी थाउजेंड रुपीज पर मंथ आपके पास वेतन है तो निजी क्षेत्र की नौकरी में 75% आरक्षण देने के हरियाणा सरकार के फैसले को उन्होंने क्या कर दिया है, इस याचिका की सुनवाई को उन्होंने क्या किया, रद्द कर रही थी। हाईकोर्ट ने कहा है कि हरियाणा राज्य जो है स्थानीय उम्मीदवारों का रोजगार अधिनियम जो 2020 है, ये किसके स्टेटमेंट है, ये किसके स्टेटमेंट है, हाईकोर्ट ने कहा है, ये हाईकोर्ट की स्टेटमेंट है कि हरियाणा गवर्नमेंट की जो ये है रोजगार अधिनियम 2022, ये किस प्रकार का है, असंवैधानिक भी है, असंवैधानिक भी है, प्लस ये मौलिक अधिकारों का उल्लंघन भी करता है। क्लियर। हरियाणा राज्य स्थानीय उम्मीदवारों का रोजगार अधिनियम 2021 जो है पारित किया गया था। चलिए अब बात आती है कि इस अधिनियम के तहत निजी कंपनी हो, सोसाइटी हो, किसी प्रकार का ट्रस्ट हो, इन सभी फर्मों को थर्टी थाउजेंड प्रति माह तक वेतन वाले पदों के लिए स्थानीय उम्मीदवारों को 75% आरक्षण देना था। भारत में आरक्षण का क्या मतलब होता है, सबसे पहले तो ये समझना रिजर्वेशन होता क्या है। तो जो आपके शैक्षणिक रूप से कमजोर हैं या आर्थिक रूप से कमजोर हैं या एक समाज का देखा जाए तो एक ऐसा वर्ग जो कि सामाजिक दृष्टिकोण से भी, आर्थिक दृष्टिकोण से भी और आपके शैक्षणिक दृष्टिकोण कमजोर है, उसको आपको समतुल्य लाने के लिए आरक्षण दिया जाता है। आरक्षण का मतलब तो यही है, है ना। लेकिन भारत में शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी नौकरियों में अगर आप देखेंगे तो एस सी एस टी हो या S C S T, O B C और ई डब्ल्यू एस, इनके लिए वर्तमान में कितने परसेंट है, सिक्सटी परसेंट जो है सीटें आरक्षित हैं, सिक्सटी परसेंट सीटें आरक्षित की गई है। Now come to the next information. Next information क्या है, उत्तर प्रदेश सरकार क्या कर रही है, जल्द ही स्कूलों में न्यू एजुकेशन पॉलिसी जो है यानी एनपी लागू करने वाली है। तो आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन सी सरकार ऐसा जो चेंजिंग स्कूलों में लाने वाली है, वो है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट। ये ध्यान रखना है। आखिर अब वो क्या चेंजिंग ला रही है स्कूल में, किस प्रकार का बदलाव लेकर के आ रही है, अभी लाई नहीं है, लाने वाली है, ये भी ध्यान में रखना है।
बदलाव क्या क्या होंगे? तो जैसे कुछ स्कूलों की पढ़ाई के जो घंटे हैं उसको कमी की जाएगी, पढ़ाई के घंटों में कटौती होगी फर्स्ट। सेकंड क्या है, सरकारी स्कूलों में अध्ययन के घंटों में कटौती करेगी, ये तो है ही। और 29 घंटे की पढ़ाई होगी स्कूलों में, कितने 29 आवर्स की होगी, जो कि Monday to Friday, Monday to Friday जो है क्लासेस कब से कब तक, पाँच से साढ़े पाँच घंटा चलेगा। और उसमें भी जो आपके जनरल स्टडीज़ के सब्जेक्ट है उसकी क्लासेस 35 मिनट से लेकर के 45 मिनट होगी। और आपका जो अगर मेन सब्जेक्ट है, जो आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट में जैसे मेन सब्जेक्ट जो आ गया, मुख्य विषय आ गया, उसकी क्लास 50 मिनट्स की होगी। रही बात सैटरडे की, तो सैटरडे जो आपके पूरे मंथ में फोर सैटरडेज आते हैं तो उसमें दो सैटरडे तो आपकी छुट्टियां रहेंगी, दो सैटरडे क्लासेस होगी, लेकिन उसकी भी ड्यूरेशन कम होगी। वो क्लासेस किस प्रकार से होंगे, दो से अढ़ाई घंटे की ही होंगी। तो ये पूरी जो डिटेल है यूपी गवर्नमेंट की, हो सकता है क्या एक्चुअली होता क्या है, किसी स्टेट के बारे में अगर कुछ पूछता है तो वो डीपली अगर तभी पूछेगा जब आपको उस स्टेट का एग्जाम देना हो। जैसे आप लोग अभी आरओ का या आरओ का पेपर देंगे तो आपको वहाँ ये क्वेश्चन जो है पूछ सकता है कितने आवर्स का है, या नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को लेकर पूछ सकता है, या कोई टीचर का एग्जाम उसमें पूछ सकता है, थोड़ा इसका वहाँ ध्यान रखना है। Now come to the, हाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और यहाँ ध्यान रखिएगा कि इसमें उद्देश्य है सालाना जो आप लोग जो स्कूल में बुक्स भर भर के लेकर के जाते हैं तो उसका एक सरकार ने एक उद्देश्य किया कि नहीं, दस बैग मुक्त स्कूल दिवस की अनुमति देकर छात्रों के बोझ को कम करना है। तो सरकार की ये भी एक अच्छी पॉलिसी है। बच्चे को रटवाने से ज़्यादा जरूरी होता है कि आप कुछ एक्स्ट्रा करिकुलम करवाएं, एक्टिविटीज़ के द्वारा किसी भी स्टूडेंट को जल्दी चीज़ें याद हो जाती है, है ना। सपोज अगर आप लोग ये ज्योग्राफी पढ़ रहे होंगे, ज्योग्राफी में अगर रटने की कोशिश करेंगे यहाँ अटलांटिक है, यहाँ प्रशांत है, तो नहीं होगा। लेकिन अगर आप मैप देख लेते हैं तो मैप दिमाग में क्या होता है, बैठ जाता है, तो वो जल्दी चीज़ें याद हो जाती है। या ऐसी कोई भी चीज़ें जैसे आप किसी मूवी से कोरिलेट कर दें तो चीज़ें जल्दी याद हो जाती है। ये एक नेचुरल बोल सकते हैं कि नेचुरल फेनोमेना ऑफ ह्यूमन है ना। Now next है, भारतीय अमेरिकी शकुंतला भाया को संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रशासनिक सम्मेलन की परिषद के सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया है। तो किसे नियुक्त किया गया है? शकुंतला भाया। ये ध्यान रखिएगा, आखिर इनको जो प्रशासनिक सम्मेलन में नियुक्त किया गया है, क्या रही है पूरी आप देखते हैं। ये एक वकील हैं और वकालत के अलावा इन्होंने कहाँ से, तो डेलावेयर की राजनीति से भी जुड़ी है। डेलावेयर आखिर क्या है? तो यह मध्य अटलांटिक क्षेत्र की एक क्या बोल सकते हैं, एक राज्य है। मध्य अटलांटिक क्षेत्र में यह एक राज्य है Delaware. Now come to the next information. Samarkand Institute of Economics and Services Uzbekistan ने किसके साथ समझौता किया है? दिल्ली विश्वविद्यालय यानी डीयू के साथ समझौता किया है। समझौते का उद्देश्य क्या है? जैसे आप कोई रिसर्च कर रहे हो या किसी प्रकार का कोई इनोवेशन कर रहे हो रिगार्डिंग और एजुकेशन, तो वहां पर क्या करेंगे, ये दोनों एक जो हैं उज्बेकिस्तान और डीयू यानी इंडिया एक दूसरे को कोऑपरेट करेंगे, तो दोनों के बीच में समझौता किया गया है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है, पेड्रो सांचेज, इनको बनाया गया है स्पेन का प्रधानमंत्री। केवल इतना ध्यान रखना है, पेड्रो सांचेज स्पेन के प्रधानमंत्री बनाए गए हैं। नाउ नेक्स्ट इंफॉर्मेशन, 2047 में यानी 2047 में अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और विमानन, ये क्या है आपकी एक थीम है, आप सोच सकते हैं। इस पर दो दिवसीय टू, दो दिनों का आपका एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जो है किया गया है, सम्मेलन किया गया है। आखिर ये है क्या, किन क्षेत्रों में है? सम्मेलन का उद्घाटन आपने इमेज में देखा किसके द्वारा किया गया है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा। यह कार्यक्रम किस पर बेस्ड है, किसने करवाया है इसे, तो एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के द्वारा जो आपकी विमान की उत्कृष्टता के 75 इयर्स पूरे हो गए हैं तो उसी उपलक्ष्य में इसका उद्घाटन करवाया गया है और एक सम्मेलन जो है बुलाया गया है जिसका उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा किया गया है। अब बात आती है, आपने एक वर्ड देखा था 2047, हमेशा ध्यान रखिएगा 2047 right now it's the vision of India, यानी अगर आप किसी प्रकार का सपोज आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हो, आपको अटेम्प्ट 2024 में नहीं देना है, 2025 में देना है, आप क्या करेंगे, एक विजन तैयार करेंगे, एक प्रोग्राम तैयार करेंगे कि हमारा जीएस का टाइम पीरियड कुछ ऐसा रखते हैं, एक साल कोचिंग लेना है, उसके बाद जीएस के सब्जेक्ट्स को, इथिक्स को इस टाइम पे तैयार करना है, जीएस पेपर वन को इस टाइम पे तैयार करना, आपकी पूरी एक विजन तैयार हो जाती है, है ना, पूरी विजन, एक कार्यक्रम कि क्या क्या हो सकता है, एक रूपरेखा हम कह सकते हैं कि तैयार करते हैं। कब के लिए, 2025 के लिए आप तैयार कर रहे हैं, है ना। तो उसी प्रकार से इंडिया क्या कर रहा है, 2047 तक के लिए अपनी एक विजन को तैयार कर रहा है, एक दस्तावेज को तैयार कर रहा है, एक डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर रहा है, इसलिए इसका नाम क्या है, 2047 भी इसने जारी किया। और इसमें क्या है, टोटल 75 वर्षों की जो भारत की उपलब्धि क्या क्या रही, तकनीकी प्रगति यानी टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में इसने क्या क्या इसका प्रगति रहा, उस पर विशेष ध्यान केंद्रित किया गया था। Now come to the next information देख लेते हैं क्या है। भारतीय स्टेट बैंक यानी एसबीआई ने सिंगापुर और अमेरिका में योनो ग्लोबल ऐप लॉन्च किया है। योनो, योनो आप सभी जानते हैं, योनो क्योंकि एसबीआई का हम लोग जो योनो ऐप है उसको तो यूज कर ही रहे हैं, लेकिन इसने क्या, ये तो इंडिया में है, इसने सिंगापुर और अमेरिका में किया है। और इसी तरीके से उसने आप बोल सकते हैं कि नाइन अलग अलग देशों में भी इसने किया है। और उसकी शुरुआत कब से की गई थी इस योनो ग्लोबल, योनो तो ऐप हम लोग यूज कर रहे हैं, ग्लोबल इसलिए बोला गया क्योंकि ये केवल इंडिया तक सीमित नहीं रहा, इंडिया से बाहर यानी वैश्विक रूप से भी क्या हो गया, ये बिल्कुल इसका विस्तार किया गया। जैसे सिंगापुर अमेरिका में अभी लॉन्च किया गया है। इसके अलावा आप देखेंगे तो एसबीआई नौ देशों में ये सेवाएं प्रदान कर रहा है। उसकी शुरुआत कब से की गई थी, 2019 से। इसकी शुरुआत कब से की गई है, 2019 से इसकी शुरुआत हुई है, 2019। ओके, इसकी शुरुआत कहाँ से हुई, यूके ऑपरेशन से, यूके ऑपरेशंस, इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, ठीक है नाउ। और वैसे भी एसबीआई जो है अगर अभी सिंगापुर में देखेंगे आप तो एक पे नाउ ऐप है, इसके साथ ही इंटीग्रेटेड कर चुका है। किसके साथ, सिंगापुर में पे नाउ, जैसे हम लोग पेटीएम, भीम, यूपीआई ये सब यूज करते हैं, तो सिंगापुर में किसके साथ ये, किस ऐप को, तो पे नाउ के साथ ये एकीकृत कर रहा है। Now come to the next information. Next information क्या है, अमेरिकी खाद्य एवं औषधि प्रशासन एफडीए ने पहली चिकनगुनिया जो वैक्सीन है इसकी मंजूरी इसने दे दिया है, चिकनगुनिया वैक्सीन की। ये क्या है, इसका उपयोग 18 वर्ष, ये 8 वर्ष यहाँ पे गलत मेंशन है, ये 18 वर्ष है, 18 ईयर्स है, ये 18 ईयर्स है और उससे अधिक उम्र के व्यक्तियों के लिए किया जाएगा। चिकनगुनिया जो वायरस के संपर्क में आने का खतरा अधिक है। इस वैक्सीन को किसने विकसित किया है? वलनेवा ऑस्ट्रिया यानी जीएमएच द्वारा इसको विकसित किया गया है। अगर बात की जाए कि चिकनगुनिया जो वायरस है वो किस प्रकार से होता है, आपकी कभी-कभी ये साइंस में क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है, ये अलग बात है कि ये क्वेश्चन CRENT AFFAIRS में लोग पढ़ रहे हैं, लेकिन CRENT AFFAIRS के बहुत सारे ऐसे मुद्दे होते हैं जो आपके साइंस सेक्शन की तरफ आपको ले जाता है। जैसे for the example chikungunya virus, ये क्या है, एक संक्रमित मच्छर के काटने से लोगों में फैलता है, संक्रमित मच्छर। इसके लक्षण क्या क्या हैं, आपको बुखार आएगी, जोड़ों में दर्द होगा, तो इस प्रकार के कुछ इसके लक्षण जो हैं दिखाई देते हैं। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन देख लेते हैं क्या है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन है चक्रवात मितली कहाँ पे आई हुई है, तो यह आपका आया हुआ है बांग्लादेश के तट से टकराया है, बांग्लादेश के, और बांग्लादेश के तट से तो टकराया ही टकराया, इसने भारत में जो कुछ स्टेट को बहुत ज्यादा इफेक्टेड किया है, जैसे आपके हो जाएंगे नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट, नॉर्थ ईस्ट के स्टेट को इसने ज्यादा इफेक्टेड, जैसे मिजोरम हो गया, त्रिपुरा हो गया, असम हो गई, इन एरियाज में ज्यादा जो है प्रभावी रहा है। बात की जाती है चक्रवात को, चक्रवात क्या है, किस प्रकार का है, तो एक बड़ा वायु द्रव्यमान है ये, यानी एयर मास है, जो कि कम वायु दब मंडलीय जो दबाव के एक मजबूत केंद्र के चारों ओर ये घूमता है, कुछ इस प्रकार से है ना, ये इसका केंद्र होता है, इसके चारों तरफ घूमता है। और जब ये उत्तरी गोलार्ध में होता है, उत्तरी गोलार्ध में होता है, तो ये कैसा, इसका डायरेक्शन कैसा होता है, वामावर्त होता है, यानी लेफ्ट साइड होगा, और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा, साउथ के साइड में होगा। कि ये इसके कुछ डेफिनेशन है थोड़ा बहुत जो आपकी ज्योग्राफी में यहाँ काम आ जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है। मणिपुर सरकार स्वशासन अल्टीमेटम के लिए आदिवासी निकाय के खिलाफ, मणिपुर सरकार ने क्या किया है, स्वशासन उनको अल्टीमेटम दी गई है, जिसके कारण वो आदिवासी जो निकाय हैं उसके खिलाफ हो गई है। मणिपुर में लगातार हिंसा का माहौल बना हुआ है। अभी कुछ दिन पहले ही वहाँ के जो मैती समुदाय थे उसको क्या किया गया था, प्रतिबंधित कर दिया गया था, करीब 9 मैती समुदायों को। देख लेते हैं मुद्दा क्या है। Indigenous, okay, indigenous tribal leaders forum यानी आईटीएलएफ, मणिपुर के 3 जिले हैं, कौन कौन से हैं, चूराचांदपुर, कांगपोकपी और तेंगनौपाल। इनमें स्वशासन के गठन की घोषणा किनके द्वारा किया गया, इस ट्राइबल लीडर्स फोरम के द्वारा किया गया। इन लोगों ने घोषणा किया, अल्टीमेटम दे दिया। अल्टीमेटम क्या दिया है कि अगर सरकार 2 सप्ताह के भीतर अलग प्रशासन की मांग को पूरी नहीं करेगी तो उनको इन एरियाज में ये क्या करेंगे, स्वशासन जो है अपना ये बनाएंगे, स्वशासन बनाएंगे अगर अलग प्रशासन की मांग पूरी नहीं की। और सरकार क्या है, इस मांग के खिलाफ क्या कर रही है, कानूनी कार्रवाई करने को तैयार है। वर्तमान में अगर देखा जाए तो जो वहाँ पे जो हिंसा चल रही है, हालांकि ये गवर्नमेंट का रिकॉर्ड है, इस पर हम पूरी तरीके से विश्वास नहीं कर सकते, वहाँ की स्थिति बहुत ही खराब स्थिति है, करीब 200 की जगह पता नहीं कितने लोग मारे गए, लेकिन आंकड़ा ये बता रहा है, और इतने लोगों जो है विस्थापित हो चुके हैं। नाउ अब बात आती है आखिर ये जो डिमांड की जा रही है इसके तहत कुछ इन्फॉर्मेशन जो आपकी पॉलिटी में काम आएंगे, इंपॉर्टेंट है, उसको ध्यान दीजिएगा। आपका अनुसूची जो छः है यानी सिक्स्थ अनुसूची, सिक्स्थ शेड्यूल, वो क्या बोलता है कि कुछ मांगों को जैसे आपकी जनजातीय क्षेत्र जो हो गए उनको कवर करता है और वहां पर क्या कर सकता है, आप स्वायत्त प्रशासनिक जो है आपके प्रभाग का गठन का प्रावधान है। शेड्यूल सिक्स में जो चार स्टेट मेंशन है केवल वहां पर आपके क्या है, स्वायत्त प्रशासन के गठन का प्रावधान है। आखिर वो चार स्टेट कौन कौन से, नॉर्थ ईस्ट के चार स्टेट कौन कौन है, तो असम है, मेघालय है, मिजोरम है, त्रिपुरा है। यहाँ पर मणिपुर नहीं है। जहाँ पे बात की जा रही है स्वशासन की उसमें तो मणिपुर मेंशन ही नहीं है। अगर ये चार होते और वैसे भी इन चारों में देखेंगे तो यहाँ पर दस जो है स्वायत्त परिषदें ऑलरेडी यहाँ पर हैं। इतनी दस स्वायत्त परिषदें कहाँ हैं, असम, मेघालय, मणिपुर, मिजोरम। हमेशा ध्यान रखिएगा अपने आप अनुसूची सिक्स को, शेड्यूल सिक्स को ध्यान रखिएगा। शेड्यूल सिक्स इंपॉर्टेंट हो गया है आपके पॉलिटी के लिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके यहाँ से बन सकते हैं, क्योंकि पॉलिटी में भी आजकल जो क्वेश्चंस के ट्रेंड चले हैं, एक ठीक है जो परंपरागत क्वेश्चंस बनते आ रही है, एक ट्रेडिशनल जो चलता आ रहा है, जो ट्रेंड क्वेश्चंस का है वो तो बने ही रहेंगे। इसके अलावा जो चेंजिंग हुई है कि आपकी करंट सेक्शन को क्या करता है, अधिक से अधिक सब्जेक्ट से जोड़ देता है। करंट को पॉलिटी के साथ जोड़ेगा, करंट को आपकी हिस्ट्री के साथ जोड़ देता है, ज्योग्राफी के साथ जोड़ देता है। अब ये क्या चक्रवात आया है, करंट का मुद्दा हो गया, किसके साथ जोड़ देगा उसको जाकर के वो ज्योग्राफी के साथ जोड़ देगा। जैसे बांग्लादेश के तट से टकराया, अगर पूछ दिया जाए कि बांग्लादेश भारत के साथ ऐसे कितने राज्य हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करते हैं, तो आपका रिप्लाई क्या होगा, असम, मिजोरम, मेघालय, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, ये सीमा साझा करते हैं। इसके अलावा एक क्वेश्चन और बन सकता है कि सबसे अधिक अगर कोई सीमा साझा करता है तो कौन सा ऐसा राज्य है, त्रिपुरा हो जाएगा तो तीन ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। या पूछ ले सबसे अधिक लंबी सीमा कौन साझा करता है, सबसे लंबी सीमा पश्चिम बंगाल हो जाएगा। तो इस प्रकार से क्वेश्चन जो है जोड़ करके बनाए जाते हैं। थोड़ा सा अपने अपने दिमाग को अब थोड़ा सा ब्रॉड करके तैयारी करें, तैयारी बहुत आसान हो जाएगी, सिलेक्शन भी बहुत आसान हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन देख लेते हैं क्या है। आरबीआई ने एक्सिस बैंक पर कितने का जुर्माना लगाया है, 90.9 लाख रुपए का जुर्माना। जुर्माना इतना लंबा लगाया है लेकिन मुद्दा कुछ भी खास नहीं जो इतना लंबे जुर्माने की आवश्यकता थी। केवल इतना है कि केवाईसी फॉर्म जो है कंप्लीटली जो उसे एक मेंटेन में नहीं रखा गया है, इसी के कारण इतना जुर्माना जो है एक्सिस बैंक पे लगा दिया गया है। Now come to the next, हम लोग देख लेते हैं आज के इंपॉर्टेंट क्या क्या पॉइंट्स हैं। जैसे वैश्विक मात्स्यिकी सम्मेलन भारत 2023 अहमदाबाद में इसका आयोजन किया जाएगा। कब? कल और परसों, यानी twenty first and twenty second of November. Second है वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैस रिकॉर्ड जो है ऊंचाई पर पहुंच गई है। ये रिपोर्ट किसके है? विश्व मौसम विज्ञान संगठन की है।
बात आती है ग्रीन हाउस गैस को लेकर के, तो ग्रीन हाउस गैस आपके एग्जामिनेशन में हमेशा पूछता रहता है, खास करके बीपीएससी का आप देखिएगा पूछा हुआ भी है कि ग्रीन हाउस गैस के कौन कौन से मुख्य घटक हैं या मेन घटक कौन सा है। कार्बन डाइऑक्साइड और सबसे अधिक जलवाष्प हो गया, carbon dioxide, sulphur dioxide, nitrous oxide, methane, ozone, ये आपके क्या हैं, घटक हैं किसके, ग्रीन हाउस गैस के, तो ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, डब्ल्यू एच ओ ने अकेलेपन को एक गंभीर वैश्विक क्या बताया है, स्वास्थ्य खतरा घोषित किया है। अकेलापन ऐसा बोला गया है, डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट है कि करीब 15 सिगरेट पीने के बराबर है आपका अकेलापन, इसलिए अकेले ना रहें, अधिक से अधिक लोगों के साथ मिलने की कोशिश करें। और पॉल्यूशन से कितने, 51 सिगरेट पीने के बराबर बताया गया है, तो 51 सिगरेट ये हो गया, 15 सिगरेट ये हो गया, टोटल 66 सिगरेट आपकी हो गई है। टोटल कितने हो गए, excuse me, excuse me, I am so sorry, actually call आ गई थी इसलिए मैंने, sorry for disturbing. Now continue करते हैं। हाँ, तो टोटल कितने हो गए, 66 सिगरेट हमारे हो गए ये इतने पीने के। अब सोचिए कि आप बचेंगे या क्या हाल होगा, तो इसलिए अधिक से अधिक लोगों से मिलने की कोशिश करें, थोड़ा टाइम उन लोगों के लिए भी निकालें। ये आपके एग्जाम में नहीं पूछेगा, एग्जाम में केवल यहाँ से एक ही क्वेश्चन बन सकता है कि डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक कौन है, तो कौन है, टेड्रोस घेब्रेसियस। कौन है, टेड्रोस घेब्रेसियस। बस ये ध्यान रखिएगा, डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक हैं टेड्रोस घेब्रेसियस, घेब्रेसियस, ओके, बस ये ध्यान रखिएगा। नाउ भारतीय सेना और बीआरओ ने क्या किया है, सिक्किम में बेली ब्रिज का पुनर्निर्माण किया है। अभ्यास मित्र शक्ति कहाँ पे किया गया है, पुणे में शुरू किया गया। और किन दो देशों के बीच में ये मित्र शक्ति, ये भारत और श्रीलंका। तो ये नौवां संस्करण रहा है, नाइन्थ एडिशन था ये, नाइन्थ एडिशन, नाइन्थ एडिशन। इसके साथ यहाँ एक इंफॉर्मेशन और ध्यान रखिएगा कि श्रीलंका जिसने अभी क्या किया है, भारत सहित, यानी भारत के साथ सात देश, भारत तो है ही, इसके अलावा छह अन्य देशों के किसने क्या किया है, वीजा फ्री कर दिया है। यानी आप छह महीने तक, कब से कब, छह महीने नहीं, इसने दिया है थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक दिया है, थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक आप यहाँ बिल्कुल वीजा फ्री आप यहाँ पे प्रवेश कर सकते हैं। क्लियर, निःशुल्क वीजा है, निःशुल्क वीजा। इसके अलावा थाईलैंड ने भी किया है दो देशों को, एक तो आपका भारत है और दूसरा आपका कौन सा है, भारत के अलावा आपका तिब्बत है, तिब्बत या कौन सा हो जाएगा वो एग्जैक्टली तिब्बत या कुछ एक और है किया गया है, भारत को तो किया है थाईलैंड ने, एक I think तिब्बत ही है, है ना, थोड़ी डाउट है, इसको मैं किसी और क्लास में कंफर्म करवा दूंगी। तिब्बत ही है जिसने उसने क्या किया है कि उस देश को भी इसने वीजा वीजा फ्री कर दिया है, निःशुल्क वीजा किया है। यानी श्रीलंका ने किया है निःशुल्क वीजा और थाईलैंड ने किया है। तो श्रीलंका ने सात देशों के लिए किया है, थाईलैंड ने केवल दो देशों के लिए किया है। थाईलैंड ने छः महीने के लिए किया है, दस नवंबर से लेकर के दस मई तक यहाँ पे निःशुल्क वीजा से आप एंट्री कर सकते हैं।
क्यों किया गया, उद्देश्य क्या है? पर्यटन को बढ़ावा देना, क्योंकि वहां अगर आजकल क्या हो रहा है, देख रहे हैं कि श्रीलंका लगातार कर्ज में चल रहा है, तो पर्यटन के पर्यटन को बढ़ावा, अगर पर्यटन वहां पहुंचते हैं तो उससे उसकी क्या है, ये उसका थर्ड जो अगर उससे जो एक आमदनी का सोर्स हम बोल सकते हैं कि था, तो वो आपको पर्यटन का क्षेत्र रहा है, तो इसलिए उसने ऐसा किया है। नेक्स्ट है, भारत और यूरोपीय संघ डब्ल्यूटीओ में अपने 600 मिलियन डॉलर के व्यापार विवाद को निपटाने के लिए बहुत हद तक काफी करीब पहुंच चुके हैं। अब बात आती ईयू की, ईयू यूरोपीय संघ, यूरोपीय संघ अगर बोला जाए कि इसके चेयरमैन कौन है तो चार्ल्स मिशेल, ध्यान रखिएगा कौन है, चार्ल्स मिशेल। इसके कौन है, चार्ल्स मिशेल, चार्ल्स मिशेल, ये नाम को ध्यान रखिएगा, ठीक है। क्या है ये, निपटान को पहुंचाने के काफी करीब रहे हैं। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन क्या है, आईएनएस सुमेधा ने अटलांटिक महासागर में 31 दिवसीय समुद्री डकैती रोधी गश्त को पूरा किया है। भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? हरियाणा के फरीदाबाद में। कहाँ किया जा रहा है? हरियाणा के फरीदाबाद में। 2014 से 2020 तक करीब 66 भारतीयों को साइप्रस का गोल्डन पासपोर्ट दिया गया है, जिसकी शुरुआत की गई थी 2007 में। और बात आती है साइप्रस का गोल्डन पासपोर्ट, तो ये जो गोल्डन पासपोर्ट होता है ये सबसे पहले किसको दिया गया था? सबसे पहले कहना गलत होगा, जो अभी दिया गया है, आपने सुना होगा अडानी ग्रुप, है ना, गौतम अडानी के बड़े भाई कौन है? विनय अडानी, उनको भी ये दिया गया है। इस प्रकार से कुछ अन्य व्यक्ति हैं जो इस पे शामिल है, क्योंकि चूंकि 66 भारतीय हैं तो अडानी ग्रुप काफी बड़ा नाम है, तो वो आपको मैंने एग्जाम्पल दे दिया। पीएम मोदी 17 नवंबर को voice of global south summit के दूसरे संस्करण का उद्घाटन करेंगे। किसका? Voice of global south summit के। नाउ नेक्स्ट कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और देख लेते हैं। राष्ट्रीय प्रेस दिवस, ये प्रेम दिवस नहीं है, ये प्रेस दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? 16 नवंबर। किस हवाई अड्डे ने सनफ्लावर पहल को शुरू किया है? न्यू दिल्ली ने। किस देश के स्टार्टअप शी गार्ड ने शीर्ष जलवायु नवाचार प्रतियोगिता जीती है? पाकिस्तान। भारत और किस देश के बीच संयुक्त अभ्यास, कौन सा है ये संयुक्त अभ्यास? मित्र शक्ति, तो भारत श्रीलंका के बीच शुरू किया गया है। वनडे क्रिकेट में सबसे अधिक शतक लगाने वाले, शतक लगाने वाले क्रिकेटर कौन बने हैं? विराट कोहली। क्लियर? नाउ तो ये हो गई आज की क्लास की कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अगर आपको कुछ भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं फिर tomorrow evening. Thank you, thank you to all of you and have a nice evening.